नमस्कार, मैं हूं Praveen Gautam. दोस्तों, भ्रष्टाचार के खिलाफ सेलेक्टिव कार्रवाई में आखिरकार Sanjay Singh भी गिरफ्तार हो गए। ईडी ने कई घंटे की पूछताछ के बाद Sanjay Singh को गिरफ्तार कर लिया। इंडिया गठबंधन के नेता आरोप लगा रहे हैं कि गठबंधन को कमजोर करने के लिए Modi Sarkar संवैधानिक संस्थाओं का इस्तेमाल कर रही है। और अब सवाल ये उठता है कि Sanjay Singh के बाद किसका नंबर आ सकता है। इसको लेकर वरिष्ठ पत्रकार Deepak Sharma ने एक भविष्यवाणी की है और किसका नाम लिया है आपको दिखाते हैं। पहले Sanjay Singh की गिरफ्तारी पर देश के वरिष्ठ पत्रकारों का क्या कहना है वो आपको दिखाते हैं। वरिष्ठ पत्रकार नरेंद्र नाथ मिश्रा ने राजेश जोशी की ये पंक्तियां शेयर की है जिसमें लिखा गया है, जो इस पागलपन में शामिल नहीं होंगे मारे जाएंगे, कटघरे में खड़े कर दिए जाएंगे, जो विरोध में बोलेंगे, जो सच सच बोलेंगे मारे जाएंगे। इसके अलावा वरिष्ठ पत्रकार रणविजय सिंह कहते हैं, यही सही वक्त है विपक्ष को पूरी तरह से खत्म किया जाए, देश में एक पार्टी एक व्यक्ति का राज हो, खुलकर खेलना होगा। स्वाति मिश्रा कहती हैं कि कल सुप्रीम कोर्ट ने एक मामले में ईडी को फटकार लगाते हुए कहा था कि उसे प्रतिशोध की भावना से काम नहीं करना चाहिए। आज सुबह ईडी ने दिल्ली एक्साइज पॉलिसी को लेकर आम आदमी पार्टी के सांसद Sanjay Singh के यहां छापा मारा और अभी उन्हें गिरफ्तार भी कर लिया। मामले अलग हैं लेकिन ईडी तो वही है, यानी सुप्रीम कोर्ट ने जो फटकार लगाई थी उसका भी असर नहीं है। वरिष्ठ पत्रकार Deepak Sharma बता रहे हैं कि अगला नंबर किसका आ सकता है। Deepak Sharma कहते हैं कि संजय मिश्रा के रिटायर होने के 15 दिन बाद ईडी फिर से सक्रिय हुई। पहला टारगेट आपके नेता Sanjay Singh आज हुए गिरफ्तार। अगला टारगेट अभिषेक बनर्जी, 9 अक्टूबर को होगी पूछताछ। दोस्तों, अभिषेक बनर्जी ममता बनर्जी के भतीजे हैं और 9 अक्टूबर को उनसे भी पूछताछ होनी है और Deepak Sharma भविष्यवाणी कर रहे हैं कि उनकी भी गिरफ्तारी हो सकती है। Sanjay Singh की गिरफ्तारी के बाद इंडिया गठबंधन के नेता Modi Sarkar पर जानबूझकर सेलेक्टिव कार्रवाई करने का आरोप लगा रहे हैं और गोदी मीडिया अपने एजेंडे में जुट गया है। अमीश देवगन इसे लेकर क्या कहते हैं? कहते हैं कि भ्रष्टाचार पर प्रहार, इंडिया में हाहाकार, आपका संजय ईडी पर महाभारत। तो ये आरोप लगा रहे हैं भ्रष्टाचार पर प्रहार, इंडिया में हाहाकार। यानी ये जो भ्रष्टाचार पर प्रहार होता है, एक पत्रकार को यह भी सवाल उठाना चाहिए कि आखिरकार ये विपक्ष के नेताओं पर ही क्यों होता है। चलो विपक्ष के नेताओं पर हो जाए कोई बात नहीं, अगर विपक्ष के सारे नेता बेईमान हैं तो उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, इसमें भी कोई बुराई नहीं है। लेकिन कमाल ये होता है कि कल तक जो भ्रष्टाचार के आरोपी होते हैं वो बीजेपी में आते ही दूध के धुले हो जाते हैं, गंगा नहा जाते हैं। उसको लेकर ऐसे पत्रकार कभी सवाल नहीं उठाते और पीएम Modi से सवाल नहीं करते कि आखिरकार कल तक आप जिन्हें भ्रष्टाचारी बताते थे आज डिप्टी सीएम क्यों बना दिया। दोस्तों, ये दिखाता है कि सत्ता और मीडिया का गठबंधन किस तरह भ्रष्टाचार को लेकर सेलेक्टिव हो गया है और खुली आंखों से इसको देखा जा सकता है। इसके लिए कोई बहुत ज्यादा research करने की आवश्यकता नहीं है। खुला खेल किया जा रहा है भ्रष्टाचार के नाम पर, सिर्फ विपक्षी नेताओं को टारगेट किया जाता है। जो विपक्षी नेता डर कर या फिर सत्ता के लालच में पाला बदल लेते हैं, अचानक उनके आरोप खत्म हो जाते हैं। तो क्या भ्रष्टाचार पर इस तरह के खेल को लेकर पत्रकारों को बोलना नहीं चाहिए?
आप इस पूरे मुद्दे पर क्या सोचते हैं और Sanjay Singh को जिस तरह गिरफ्तार किया गया है, जिस तरह सिर्फ विपक्ष के नेताओं पर भ्रष्टाचार के नाम पर कार्रवाई की जा रही है, तो क्या बीजेपी में सारे नेता ईमानदार है या फिर दूसरी पार्टियों को खत्म करने के लिए संस्थाओं का इस्तेमाल किया जा रहा है? आप इस पूरे मुद्दे पर क्या सोचते हैं, comment बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो thanks के ऑप्शन का इस्तेमाल करें, चैनल को ज्वाइन करें, सब्सक्राइब करें। नमस्कार।